असलाम वालेकुम आज हम दिम्मेटर साइंस के नेक्स्ट में सेख्ट करते हैं हमने सीख्स क्लास के कंप्टर के स्टाइट की होगा है यह एचुकर्ण के जॉप्स के लिए पर यह बेसिक ही एमसी के लिए आज को हमारा फर्स्ट में से यूज है थो भी चौद फॉलिविंग सरक्ट कीज वह ऐसा स्टूबी तब पीसी अब आप लोग इनमें से देखेंगे पीसी की फॉल फॉर्म क्या है क्या है क्यूंकि शॉर्ट कट कीज के बहुत सब्स्ट पूछी जाते हैं तक्रीबान पीपेसी के हर वेपर्स में आप लोग बोल पेपर्स करते भी होंगे विंडोज की प्लस ए विंडो प्लस ए को एक साथ प्रेस करके हम कहां चेले जाते हैं पीसी में चेले जाते हैं नेक्स्ट है मुविच्ट फॉल्विंग इस दा कॉमन यूज तो स्टोर दाकुमेंट्स म्यूजिक पिक्चर और डाउनलोड्स फाइल अब इसमें कहता है क्य प्लस तर चीज़ें में चेज़ें और ऋड़ करें मॉवी जिसें हमारे पिक्श्ट है मुवी जिसें बटी हो एगी मुविञें दिए कुछ भी ओ तो हम उसको किछ ने पी खिर सकती हैं यूज सेसरे को नम दे देता है नेक्स्ट है में बटनेंगों इसमें डिलीट और दो उसको वापस से हम जिस फोल्डर में भी वह उती है तर आ जाती है next है next इसका है 164 which of the following is the web browser and use to be the quickly access the internet अब इसका यह कह रहा है कि जो सबसे ज़्यादा चल्दी इसके जरी से internet को हम असेस कर सकते हैं वो कौन सो होता है वो हो तो है internet explorer ठीक है internet explorer के जरीए से हम क्या कर सकते हैं easily net को क्या कर सकते हैं access कर सकते है next day internet explorer was built by the microsoft internet explorer को कब बनाया गया था किसी यह में 1995 में next internet explorer is abbreviative internet explorer की shortcut shortcut form कौन सी है इसको किस तरह लिखा सकता है ie ie को यह भी पुचह जा सकता है अब लोगों को निहां याद कर लेने और मोस्टली की अच्छों में कि पुछी होती है थो आप लोग इनको तो आछे से याद कर लें पॉइंटर माउस पॉइंटर इस विदा कम्प्यूटर माउस पॉइंटर इस विदा उसको हम क्या नाम दे सकते हैं पॉइंटिंग कह सकते हैं जिसके जरी से हम चीजों को टच कर सकते हैं विदिन दा कंपेटर के अंधर से नेक्स है 168, 168 में कहता है कि to activate the start by using the keyboard process, keyboard को हम कैसे activate कर सकते हैं या start कर सकते हैं windows की के जरीय से भी a control और yes का meaning होता है कि full form इसकी क्या होता है, इसकी full form भी पुछी जा सकते है escape control and escape के जरीय से हम क्या कर सकते हैं, window का activate कर सकते हैं next है कि which one consists of the group of related commands commands की के अंदर होता है, start menu के अंदर पाई जाती है बट्टी तर ये black and white है तो इसके अंदर clear नहीं है और पेपर में आएगा तो ये clear चीज़ बुछी होगा, clear बना के दिया हो next कहता है, match the given start button with the correct option अब कहता है कि ये इस तरहां की window है, ठीक है इसके अंदर 4 चीज़ है, ये वाली window का logo है और ये start button के पास है तो ये कौन सी वाली window है, ये name पोच रहा है ये जो इस तरह का logo बना वो होता है, वो window 98 का होता है next कहता है 171 में 171 में कहता है, match the given start button with the correct option अब ये देखें, अब इसमें जस्ट ये 4 box बने हुएं ऐसे करें ठीक है, और ये जो 4 box होते हैं इसके साथ कुछ भी नहीं है और ये start button लिखा होगा, ये different color के होते हैं तो ये होती है window xp की ठीक है, ये window xp की logo बना होगा होता है next है, कहता है, match the given start button with the correct option अब ये देखें, सीम ये ही चीज है, बट इसके ओपर क्या लगा होगा है, circle लगा होगा है और जिस चगह पर circle आ जाता है, तो ये किसका बन जाता है window xp का बन जाता है अब ये तिनों में बुछ होगा है कि कौन से window है तो आप लोगों ने इनके logo याद कर लेने, लोगों की जैसे आप लोगों पहचान लेंगे, ये कौन से window है आज हमने ये कुछ important mcqs cover की है computer science के आप लोग इन mcqs को देख लें मैं ये कहते हूं कि जब भी आई jobs बट आप लोग ये करें कि थोड़ा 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 रीड करते नहीं कोई भी वोगों को ठाले मंज़ाब टेक्स बुक से रीड कर लें इनसे न आप लोगों का ये फायदा होगा नि एके आप抉म इस गयाना को डियान के एकुछ इस अब है नोगों कि बेसिक ट्रोंग हो जाएकएग तो आप लोगों के टेस्ट भी कलेर होजाएगा चाहेगा और भी आप लोग direct mcqs करने के बज़ाएं आप लोग इदर से basic से चलें basic स्ट्रोंग करें ठीक है इंशालतला कल हम कोई और mcqs स्टार्ट करेंगे इसके आगे वाले